नमस्कार, आप देख रहे हैं DPK news और मैं हूं आपके साथ अदिति। जैसलमेर में आए आंधी तूफान ने पिछले 24 घंटे में कहर बरपाया है। किसानों के साथ साथ डिस्कॉम और बिजली विभाग को भी करोड़ों का नुकसान हुआ है। इस तेज आंधी के गुब्बार में कई विद्युत पोल गिर गए, कई पेड़ टूटकर गिर गए, जिससे बिजली सप्लाई बाधित हुई और उसके साथ ही पेयजल सप्लाई भी बाधित रही। 24 घंटे बाद भी ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में कई जगह बत्ती गुल है, कई घर अंधेरे में हैं, जिससे आमजन परेशान हो रहे हैं। पिछले 24 घंटे में जैसलमेर में आए तेज आंधी और तूफान ने जमकर कहर बरसाया। किसानों के साथ साथ डिस्कॉम को भी करोड़ों का नुकसान झेलना पड़ा है। 100 से ज्यादा 33 केवी के जीएसएस प्रभावित हुए। कई जगह पर हाई वोल्टेज तार झूल गए। जिले भर में करीब 300 से ज्यादा पोल टूट गए। इससे पेयजल आपूर्ति भी ठप हो गई। तेज आंधी से जहां ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में कई जगहों पर विद्युत पोल गिरने से बिजली आपूर्ति बाधित हुई, तो कई शहरी और ग्रामीण इलाकों में अभी तक बत्ती गुल है। हालांकि डिस्कॉम के अधिकारी और कर्मचारी लगातार आंधी से प्रभावित विद्युत आपूर्ति को पटरी पर लाने में जुटे हैं, तो वहीं अब तक इस तूफान से डिस्कॉम को 1 से 2 करोड़ के नुकसान की आशंका जताई गई। इसके साथ ही ऐसे कई इलाके हैं जहां से रिपोर्ट आना अभी बाकी है। जैसलमेर डिस्कॉम के अधीक्षण अभियंता नरेंद्र कुमार जोशी ने बताया कि रविवार और सोमवार देर रात आया तूफान बहुत तेज था, जिसके चलते ग्रामीण क्षेत्र के 33 केवी के सभी फीडर प्रभावित हुए और शहर में एक बार विद्युत आपूर्ति पूरे तरह से बंद हो गई। अब तक उसमें लगभग 70% सप्लाई को रिस्टोर कर दिया गया।
बजे के बाद में एकदम तेज़ अंधड़ आया था, जिसके अंदर विंड प्रेशर भी बहुत भयंकर तेज़ था, जिसके अंदर एक बार तो रात को पूरी जैसलमेर सिटी की सप्लाई भी पूरी डिस्टर्ब हो गई थी और आसपास के जो ग्रामीण के जो क्षेत्र के थे उसके सारे 33 केवी फीडर हमारे ट्रिप हो गए। उसके बाद में धीरे धीरे करके 3 बजे रात को हमने करीब 50% सिटी को हमने रिस्टोर कर दिया और बाकी वाले में भी काम चल रहा था। 1-2 फीडर अभी भी हमारे सिटी के बंद है, वो भी काम चल रहा है अभी। डैमेजेस की जहाँ तक बात करें तो करीब अभी तक जो रिपोर्टेड है हमारे पास में, उसमें एक तो भोपा जो जीएसएस था हमारा 33/11 का, उसका यार्ड पार्शियल डैमेज हो गया विंड प्रेशर के कारण। दूसरा हमारा 33 केवी के लाइन के करीब 8 पोल डैमेज हो गए और 3 लाइन डीपी उसकी डैमेज हो गई, जिसके कारण से हमारे 5 फीटर अभी वो 33 kV के बंद पड़े हैं। इसके अलावा 11 kV के भी हैं, उसमें हमारे अलग अलग जो फीटर है ग्रामीण क्षेत्र के अंदर करीब 134 पोल हमारे डैमेज हुए हैं और LT के अंदर हमारे 41 LT के पोल है वो डैमेज हुए हैं। जहाँ तक सब स्टेशन की बात है तो करीब 12 जो ट्रांसफार्मर है वो भी हमारे अंदर के कारण उड़ कर नीचे गिर गए, वो भी वो डैमेज हुए हैं, उनको भी अलग अलग अटेंड करने की कार्रवाई की जा रही है।
करीब 40 से 50 गांवों में अभी भी विद्युत सप्लाई बाधित है। इस तूफान से हुए नुकसान के आकलन के बारे में जोशी बताते हैं कि अब तक जो रिपोर्ट मिली है उसके अनुसार प्रसारण विभाग का 220 केवी का एक टावर, 132 केवी के टावर गिरे हैं। इसके साथ ही डिस्कॉम के 33 केवी के 8 पोल, 11 केवी के 134 पोल, LT के 41 पोल के साथ ही 12 सब स्टेशन के ट्रांसफार्मर गिरकर धराशायी हो गए। इससे विभाग को करोड़ों का नुकसान हुआ है।
मोस्ट ऑफ the अभी बात करें अपन तो करीब जो पूरा जैसलमेर वृत्त है उसके अंदर करीब 70% एरिया सारा रिस्टोर हो चुका है। 20 to 30% area है अभी तो उसके अंदर के डैमेजेस जो है वो अटेंड किए जा रहे हैं और शायद कोशिश करते हैं शाम तक या कल सुबह तक बाकी का भी सारा हमारा रिस्टोर हो जाएगा।
ग्रामीण क्षेत्रों की बात की जाए तो कई ग्रामीण क्षेत्रों में अभी भी बत्ती गुल है, तो कितने ग्रामीण क्षेत्र हैं जो अभी अंधकार में है इस समय हमारे?
मेन जहाँ पे हमारी 33 kV line जहाँ पे डैमेज हो रखी है वहाँ पे हमारा अभी तक ज़्यादा नुकसान है, वहाँ पे अभी बंद पड़ा है एरिया। करीब 45 से 50 गाँवों की अभी तक सप्लाई हमारा बंद पड़ी है। तो शाम तक करीब हम ऐसा करते हैं कि 33 kV का हमारा सारा रिस्टोरेशन वर्क चल रहा है, वो रिस्टोर हो जाएगा। तो जैसे ही 33 kV का हमारे फीटर ओके होते हैं तो उसके बाद में हमारे जो गाँव की सप्लाई है वो रिस्टोर हो जाएगी। कोशिश ये करते हैं कि आज शाम तक 7-8 बजे तक रिस्टोर हो जाएगा, नहीं तो फिर कल दोपहर 11-12 बजे तक रिस्टोर हो जाएगा। प्राथमिकता हमारी इसमें PHD की जो सप्लाई है, वाटर सप्लाई स्कीम्स है, उनको प्राथमिकता रहेगी। उनको हम पहले उनको अटेंड करा रहे हैं ताकि किसी तरह की पेयजल से समस्या नहीं आवे।
गौरतलब है कि जैसलमेर जिला ऊर्जा के क्षेत्र में विशेष स्थान रखता है और यहाँ सौर और पवन ऊर्जा के कई प्रोजेक्ट भी चलते हैं। 2 दिन से आए तेज तूफान से सरकारी और निजी क्षेत्र की कई कंपनियों को भारी नुकसान हुआ। इसके साथ ही बॉर्डर इलाकों में कई जगह से रिपोर्ट आना अभी बाकी है। ऐसे में इस तूफान ने ऊर्जा के क्षेत्र को काफी प्रभावित किया है, जिससे अब तक करीब करोड़ों का नुकसान सामने आ चुका है। DPK news के लिए जैसलमेर से तन्मय बिस्सा की रिपोर्ट।